तो कैसे हैं आप सब आज के इस वीडियो में रिव्यू करने वाली हूं विवो माई 9 1 मोबाइल का इस वीडियो को बिलकुल लास तक देखिएगा वीडियो अच्छे लगती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं त यह देखिए मैं आपको सारी इमेजेज इसकी दिखा दे रही हूं चार्जिंग जो का जो पॉइंट है वो आपको यहां से करना होता है ठीक है यह आप देख सकते हैं चार्जिंग आपको यहां से करना होता है यह आरफोन आपको यहां पर लगाना होता है और यह वाले इसको आपको चार्ज कर लेते हो तो दो दिन तक आपको चार्ज करने की ज़रूरत नहीं होगी इसको आप कितना भी चाहे यूज कर लो बात करिए अगर हम इसके कैमरे के बारे में तो इसकी कैमरा का पिक्चर आप देख सकते हैं इसका कैमरा है 30 मेगा पिक्सल का रेर कैमरा है जो कि आपको बिल्कुल प्रोफेशन जैसा देखने को लगता है इसकी जो फोटेग्रिफी है जो भी बहुत ही अच्छी आती है बात कर इस प्रोफेशन जैसा आपको लगता है बिल्कुल प्रोफेशनल जैसा आपको लगेगा इसकी फीचर्स को बिल्कुल हम डीटेल में डिसकस करते हैं तो यह डूल सिम का कैमरा है आप चाहो तो इसमें डूल सिम लगा सकते हो ठीक है यह 30 मेगा पिक्सल का रेर कैमरा है 5 मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा है 15.80 cm में है मल्टी टच इसकी टच स्क्रीन और 15.20 x 720 इसके पिक्सल रेजल्यूशन है मेमोरी और स्टोरेज जो है और सिम की अगर हम बात करें तो 2GB RAM के साथ ही आता है 32GB इसकी इंटर्नल मेमोरी एक्सपैंडेबल है और 256GB इसकी डूल सिम नानो प्लस नानो डूल स्टैंडबाइ 4G प इसकी बॉक्स के साथ साथ आपको micro USB मिलता है USB का केबल मिलता है adapter मिलता है SIM ejector pin मिलता है protective case मिलता है protective film मिलता है तो उसके लिए मतलब को कोई सा भी मतलब case खरीदने का ज़रूरत नहीं है मुझे लोगों कि आचकल क्या करते है कि नए नए तरीके के आपको लगाना पढ़ता ह है protective case लेकिन इसके साथ बिल्कुल मुफ्त में मिल जाता है बात कर लेते हैं इसकी प्राइस के बारे में तो प्राइस के बारे में हम बात करें इसकी जो प्राइस है वह 7,990 रुपीज और अभी Amazon पर stock में है तो आप चाहो तो इसको purchase कर सकते हो अगर आज कि 20th of February का purchase करते हो तो 24 तक आपको easily मिल जाता है so guys I hope कि आपको आज की वीडियो अच्छे लगी होगी वीडियो अच्छे लगी है तो इस वीडियो को like ज़रूर करिएगा साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe करके में like ज़रूर बजाईएगा